पहले हम लोग मोनेरा जगत पढ़े, मोनेरा जगत के बाद प्रोटिस्टा जगत पढ़े। जब प्रोटिस्टा जगत पढ़ रहे थे तो वहाँ आप लोग ध्यान दिए होंगे कि एक जीव का नाम हम बताए थे कि प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत ये जीव आते हैं। उस जीव का नाम देखिए, उसका नाम है क्राइसोफाइट। क्राइसोफाइट नामक जो जीव है, इसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। इस समूह के अंतर्गत डाइएटम क्राइसोफाइट जीव का जो समूह होता है उसके अंतर्गत डाइएटम तथा सुनहरे शैवाल आते हैं। कौन आते हैं? डाइएटम तथा सुनहरे शैवाल आते हैं। ये स्वच्छ जल एवं लवणीय, देखिए ध्यान दीजिएगा, ये स्वच्छ जल एवं लवणीय यानी समुद्री जल दोनों में पाए जाते हैं। साफ पानी में भी पाया जाएगा और समुद्र का पानी में भी पाया जाएगा। कौन? क्राइसोफाइट का जो सदस्य है, क्या नाम है? डाइएटम तथा सुनहरे शैवाल। तो ये कहाँ पाए जाएंगे? ये स्वच्छ एवं स्वच्छ जल एवं लवणीय जल, लवणीय जल जो समुद्री जल होते हैं, दोनों में पाए जाते हैं। ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, बहुत छोटे होते हैं तथा जलधारा के साथ निशेष रूप से बहते रहते हैं। निशेष रूप मतलब एकदम कोई टेंशन नहीं है, चल रहे हैं, बह रहे हैं, है ना। ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं तथा जलधारा के साथ निशेष रूप से बहते रहते हैं, ठीक है। डाइएटम में कोशिका भित्ति साबुनदानी की तरह होती है। किसकी तरह होती है? साबुनदानी की तरह होती है, जो कि कवच का काम करता है, जो कवच का काम करती है, ठीक है। डाइएटम में कोशिका भित्ति साबुनदानी की तरह होती है, जो कवच का काम करती है। इन भित्तियों में सिलिया होती है। इन भित्तियों में क्या होती है? सिलिया होती है, जिस कारण ये नष्ट नहीं होते। सिलिया के कारण ये नष्ट नहीं होते।